सो, उम्मीद है कि पीछे जो वर्क अभी हमने किया है इसमें कोई दिक्कत तो आई नहीं होगी। तो अब हमारा काम क्या है, हमने बात कर ली है कि हमें फाइनली जो हमारा क्वेश्चन वाला लिस्ट मिलता है, मतलब कि जो सिलेक्टेड क्वेश्चंस हमको मिलते हैं, यहाँ पर हमें थोड़ा सा इसको कस्टमाइज करना है इस फॉर्म को, और यहाँ पर हम दिखाना चाहते हैं कि भाई ये क्वेश्चन कब पब्लिश हुआ और ये पब्लिश हुआ यानी कि ये अभी फ्यूचर में पब्लिश होने वाला है या नहीं, उसके लिए जो हमने वॉज पब्लिश रिसेंटली वाला एक मेथड बनाया था हमारे मॉडल के अंदर, उसका भी यूज करेंगे। तो ये सारा काम हमें करना क्वेश्चन से ही है, क्योंकि अभी तक हमारे पास दो ही मॉड्यूल है, एक क्वेश्चन वाला और एक एडमिन वाला। तो फाइनली ये काम हम करने वाले हैं क्वेश्चन में। तो अभी जो हमने ये पूरा काम किया है ये सेपरेट ऐसे ही रहेगा, इसको हम नहीं टच करेंगे। यहीं पे हम क्या करते हैं, इसी से रिलेटेड थोड़ा सा एक लाइन का कमेंट लिख लेते हैं कि असल में हम क्या करने जा रहे हैं। तो जैसे हमको यहाँ पर क्या कहते हैं, अलग-अलग एट्रीब्यूट मिल ही रहे हैं, जैसे कि फील्ड सेट्स मिला, इनलाइंस मिला, इनका अलग-अलग काम है, ठीक है। तो वैसे ही हमें एक और एट्रीब्यूट लेना है जिसका नाम है लिस्ट। ओके, पहले हम लिख ही लेते हैं, just a second, list underscore display. अब जैसे ये मैं लिखने जा रहा हूं तो आप नोटिस कर रहे होगे इससे रिलेटेड हमको कितने सारे एट्रीब्यूट्स मिल रहे हैं, और ये सारे के सारे एट्रीब्यूट्स जो हैं आपको इनके बारे में यहाँ पर दिख भी जा रहा होगा सजेशन में कि ये असल में है क्या। तो ये इतने सारे इस क्लास के अंदर हमें एट्रीब्यूट मिलते हैं। अच्छा, एक चीज़ हम और कर सकते हैं, जैसे हम यहाँ पर अगर सीधे कंट्रोल और स्पेस क्लिक करें तो हमें बहुत सारे नंबर ऑफ क्लासेस और ये सारे तो कीवर्ड हैं पाइथन के जो हम यूज करते आ रहे हैं, सारे के सारे कीवर्ड्स हैं। हमें कीवर्ड्स नहीं देखना है, ये नंबर ऑफ सब क्लासेस हैं जो हम यूज करते हैं, ठीक है, हमको ये भी नहीं देखना है। यहाँ पर ये एनवायरनमेंट एरर, एलिप्सिस और ये जो ब्लू कलर में मिल रहे हैं यही है हमारे एट्रीब्यूट्स। तो यहाँ पे बहुत सारे एट्रीब्यूट मिल रहे हैं और इसका मुझे शॉर्टकट नहीं पता, आईओ एरर पता कहा मैंने। तो ये जो है नॉट इम्प्लीमेंटेड, ये सारे के सारे क्या हैं, एट्रीब्यूट्स हैं। तो इन्हीं में से हमें कुछ एट्रीब्यूट यूज करना है। जैसे कि अभी के लिए हमें क्या करना है कि हम जो क्वेश्चन अभी तक देख रहे हैं वो क्वेश्चन असल में हमें लिस्ट के फॉर्म में डिस्प्ले करना है। तो इसके लिए हमने लिस्ट डिस्प्ले एट्रीब्यूट लिया और इसके अंदर जो हमें फील्ड शो कराना है, कहाँ पर, हमारा जो ये लिस्ट का पूरा फॉर्म दिख रहा है इसमें। तो हम सिंपली क्या करते हैं, टपल के फॉर्म में इन वैल्यूज़ को पास करते हैं। जैसे कि हमें वहाँ पर सबसे पहले तो शो कराना है क्वेश्चन टेक्स्ट, एक ये ले लिया, और दूसरी चीज हमें दिखाना है वहाँ पे पब्लिकेशन डेट। तो इसका जो फील्ड नेम है वो है पब डेट।
पबडेट हो गया। इसके बाद में ये थोड़ा सा कभी कभी डिस्टर्ब करता है। इसके बाद में आ, हमने बात की हुई है कि जो हमारा मॉडल है उसके अंदर एक हमने बनाया था वॉज पब्लिश्ड रिसेंटली, तो हम उसका भी यूज कर सकते हैं ताकि हमें ट्रू और फॉल्स पता चलता रहे। तो यहाँ पर तीसरा आर्ग्यूमेंट हम क्या ले लेते हैं, मीन्स टपल के अंदर तीसरी वैल्यू जो है, मेरी घड़ी बज गई, मैं थोड़ी देर में मिलता हूँ। सो घड़ी बंद हो गई, वापस चलते हैं। मैंने तब तक यहाँ पर कमेंट लिख दिया है। कमेंट क्या लिखा कि ये जो लिस्ट डिस्प्ले है ये असल में क्या काम कर रहा है, टपल के फॉर्म में वैल्यूज़ को ले जाएगा। यहाँ पर हम डिफाइन कर देंगे कि हमें जो क्वेश्चन की लिस्ट है उसमें हमको क्या-क्या देखना है। तो पब्लिकेशन डेट हो गया। अच्छा, एक बार हम केवल इतना ही रन करके देख लेते हैं, पहले टर्मिनल को चेक कर लेते हैं, यहाँ पर कोई दिक्कत। सो ये दोबारा से रन कर रहा है, इसको एक बार हम चेक कर लेते हैं सो that कि ये कंफर्म हो जाए कि हमें कोई भी एरर नहीं मिल रहा है, ताकि हमारा पेज रिफ्रेशन फालतू ना जाए। तो कोई एरर नहीं आया। एक बार हम चलते हैं और पेज को रिफ्रेश करते हैं। सो फाइनली बिंगो, हमको पब्लिकेशन डेट यहाँ पर मिल गया। अच्छा, सबसे अच्छी चीज़ आप देख रहे होगे डेट पब्लिश्ड, ये चीज़ हमने कहीं नहीं दिखाया था। क्वेश्चन टेक्स्ट और डेट पब्लिश्ड, यहाँ पर अगर हम आए तो हमने कहीं पर लिखा नहीं है और इसने ऑटोमेटिक उसको ले लिया। इसी तरीके से अब दूसरा काम हमारा क्या है कि यहाँ पर हम वॉज पब्लिश्ड रिसेंटली जो कीवर्ड यूज करते हैं उसको भी यूज कर लेते हैं। तो हमने क्या बनाया था, अच्छा इस चीज़ को अगर क्लेरिफाई करना चाहो तो मैंने एक शॉर्टकट बताया था, कंट्रोल पी करने से क्या होता है, यहाँ पर एक सर्च बार ओपन हो जाएगा और यहाँ से हम जो भी फाइल सर्च करना चाहते हैं वो आ जाएगी। जैसे मॉडल्स डॉट पाई हमको देखना है एक बार कि मॉडल्स डॉट पाई पे हमने वॉज पब्लिश रिसेंटली बनाया था, ठीक है। इसी को क्या करना है, हमें यहाँ पर देना है, तो मैंने कॉपी कर लिया जल्दी से उसको और यहाँ पे पेस्ट कर दिया। तो वॉज पब्लिश रिसेंटली आपको याद होगा कि ये हमें ट्रू और फॉल्स देता है। किस केस में ये ट्रू देता है और किस केस में फॉल्स देता है, अगर आपने स्टार्टिंग से कंटिन्यूअस पूरा फॉलो किया है तो आप बहुत आसानी से इसको मुझे कमेंट में बता सकते हो। तो आप मुझे कमेंट करके ये बताओ, ये आपके लिए एक छोटा सा एक क्वेश्चन है, माइक्रो क्वेश्चन, कि वॉज पब्लिश रिसेंटली कब हमें ट्रू देता है और कब हमें फॉल्स देता है। इस तरीके के छोटे-छोटे क्वेश्चन हमें रिमाइंड करने के लिए और प्रीवियस जो हमने काम किया है वो याद रखने में काफ़ी मदद करते हैं। तो फाइनली तीन चीज़ें हमें मिल रही हैं। एक बार हम टर्मिनल को देख लेते हैं, टर्मिनल पे नो एरर, that means कि हम चलते हैं और इसको फिर से रिफ्रेश करते हैं। तो फाइनली क्या हुआ, हमें यहाँ पर वॉज पब्लिश्ड रिसेंटली मिल गया और आप देख रहे होंगे कि हमने जस्ट अभी कुछ समय पहले दो क्वेश्चन बनाए थे। एक बनाया था django आसान है या नहीं और एक बनाया था टैबुलर इनलाइन क्या है।
अब आप इसको क्या कहते हैं, एक दिन बाद वीडियो देख रहे हो तो उस समय तक ये वाकई में फॉल्स हो चुका होगा, लेकिन मैंने इसको बनाया है, ये डेट आपको दिख रही होगी कि अभी आज की तारीख जो है 16 है और 16 तारीख को मैंने इतने बजे ये बनाया और इतने बजे ये क्वेश्चन बनाया था, इसीलिए ये हमें क्या दे रहा है, ट्रू, क्योंकि ये एक दिन के अंदर के क्वेश्चन है, that means कि रिसेंट क्वेश्चन है, इसलिए हमको ट्रू मिला। और मैं भावनाओं में बह के आपको आंसर दे चुका हूँ क्वेश्चन का। खैर आप मुझे थोड़ा डिटेल में आ, कमेंट करके बताइएगा कि वॉज पब्लिश रिसेंटली का क्या काम था। फाइनली हमने थोड़ा सा कस्टमाइज कर दिया किसको, हमारे जो क्वेश्चन की लिस्ट मिल रही थी इसको, और यहाँ पे वॉज पब्लिश रिसेंटली ने अपना काम किया और जो हमारा मॉडल था उसका जो क्वेश्चन था उसके बिहाफ पे हमने गेट कर लिया था क्वेश्चन लिस्ट को और हमने पब्लिश डेट भी दिखा दिया, क्वेश्चन टेक्स्ट भी दिखा दिया। ये पूरा काम तो हमने यहाँ पर किया। अब इसके आगे हमें और क्या करना है हम वो समझते हैं। सो, अगर हम बात करें तो हमने नोटिस किया एक चीज़, यानी कि नोटिस किया कि नहीं किया। हम जब अपने इस पेज पे आते हैं तो यहाँ पर वॉज पब्लिश रिसेंटली मिला, डेट पब्लिश्ड मिला, क्वेश्चन टेक्स्ट मिला, लेकिन ये जो वॉज पब्लिश रिसेंटली है इसके लिए आपको याद होगा पाइथन में हमको स्ट्रिंग के मेथड्स मिलते हैं। उन्हीं मेथड्स का यूज करके किया क्या गया कि जो भी हमने यहाँ से कीवर्ड दिया जैसे वॉज पब्लिश रिसेंटली, इसमें जितने भी अंडरस्कोर थे उनको रिमूव कर दिया गया है और पूरा का पूरा जो टेक्स्ट था वो कैपिटल लेटर में कर दिया गया है। लेकिन असल में अब हमें काम क्या करना है कि ये जो एरिया है ये थोड़ा नॉन रेलेवेंट सा लग रहा है, यानी कि किसी को ठीक से समझ में नहीं आ पाएगा कि ये असल में काम क्या कर रहा है। तो थोड़ा सा हम इसी को कस्टमाइज करने वाले हैं और कस्टमाइज करके हम क्या करना चाहते हैं कि जैसे कि हम जब उस पेज पे जाएं तो हमको फिल्टर का पूरा सेक्शन मिले कि हम डेट वाइज करना चाहते हैं कि पिछले कितने दिन पहले, महीने पहले, साल भर पहले या सात दिन पहले या आज या कोई भी डेट, उसके हिसाब से हम फिल्टर करना चाहते हैं कि आखिर क्वेश्चन पब्लिश हुआ कब। तो django के अंदर हमें फिल्टर भी बहुत आसान बना बनाया मिलता है, बस हमें थोड़ा सा यहाँ पर चेंजेस करना है उसके लिए। तो अब ये फिल्टर हम कर किसके बेस पे रहे हैं ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमने मॉडल के अंदर वॉज पब्लिश रिसेंटली बनाया था, सारा का सारा काम होना इसी से है। तो अगर हमें फिल्टर करना है तो सबसे पहले हमें चलना पड़ेगा हमारे इस मॉडल में, जो हमने मॉडल्स डॉट पाई फाइल बनाई है और इसके अंदर हमने वॉज पब्लिश रिसेंटली एक मेथड बना रखा है। इस मेथड में हमें थोड़े से चेंजेस करने पड़ेंगे सो that कि जो हम फिल्टर करना चाहते हैं वो डेटा हमको मिले। तो इसके लिए फाइनली हमें करना क्या है, इसके लिए जैसे हमने यहाँ पर ये सब कुछ तो ठीक कर रखा है कि हम क्या कहते हैं रिटर्न करा रहे थे, करंट टाइम हमने ले लिया था जो अभी का टाइम हो रहा है, और हमने फिर उसमें आ, एक लॉजिक लगाया था कि अभी करंट टाइम में अगर माइनस किया जाए आ, एक दिन को तो वो जो है लेस देन या इक्वल टू हो किसके, जो भी क्वेश्चन का पब्लिकेशन डे हो, डेट हो, और वो लेस देन या इक्वल टू हो करंट से, तो उसी को हम रिसेंट पब्लिक कह रहे थे। लेकिन हमें क्या चाहिए, फिल्टर चाहिए, और फिल्टर में भी क्या चाहिए है, अलग अलग तरीके के तीन फिल्टर। तो इसी के लिए हम थोड़ा सा यहाँ पे मॉडिफाई करते हैं। तो उसके लिए हम थोड़ा सा यहाँ पे सिंगल लाइन का कमेंट लिख लेते हैं पहले। जस्ट अ सेकेंड, कुछ प्रॉब्लम हो गई है मुझे लगता है। ओके, शायद ये कभी-कभी मीन्स बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंट यूज करने की वजह से ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है। ठीक है, हम वापस आते हैं, अभी सही चल रहा है सब कुछ। तो यहाँ पे पहले हम छोटा सा कमेंट लिख लेते हैं कि असल में हमको करना क्या है। तो फ़िल्टर एडमिन में फ़िल्टर शो करने के लिए हम कुछ एक्स्ट्रा आर्ग्यूमेंट्स आर्ग्यूमेंट्स डिफाइन कर रहे हैं। ठीक है, सबसे पहली चीज़ तो क्या कि जो वॉज पब्लिश रिसेंटली है इसी को हमें ऑर्डर बाय के लिए क्या करना है, सिंपली यहाँ पे डॉट करके हमें एक मिलता है एडमिन ऑर्डर फील्ड, उसी का यूज करना है। तो admin underscore order underscore field, और इसमें हम क्या दे देते हैं कि ऑर्डर जो हमें करना है वो करना है पब्लिकेशन डेट के हिसाब से, तो हमने दे दिया पब अंडरस्कोर डेट। इसके अलावा इसके अलावा हमें थोड़ा सा और यहाँ पर क्या देना है, एक कीवर्ड हमें देना है वॉज पब्लिश रिसेंटली हो गया एक तो, और दूसरा हमें देना है boolean true. Just a second, so okay, एक चीज़ हमने गलत कर दी है, ये हमने असल में फंक्शन के अंदर लिख दिया है, इसी की वजह से हो रही प्रॉब्लम। कल मैंने एक शॉर्टकट आप लोगों को बताया था, जैसे अभी मैंने इसको एक बार में यहाँ से यहाँ पे कर दिया, तो अगर आपने प्रीवियस देखा है वीडियो तो आप मुझे बताइएगा इसके लिए कौन सा शॉर्टकट यूज किया गया जो मैं ये कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि कल मैंने ये चीज़ बताई थी, ये काफ़ी हेल्पफुल रहता है ऐसे काम करने के लिए। तो was publish recently dot admin order field हमने दिया पब्लिकेशन डेट, और इसके साथ में दूसरी चीज़ हमने दे दिया कि was publish recently dot boolean value हमको जो मिल रही है बार बार, तो बुलियन इक्वल टू हमने दे दिया कि इस केस में अगर रिसेंट होगा तो हमको मिलना चाहिए true, and then okay true की जगह पे क्या आ गया, और इसके अलावा एक हमने दे दिया वॉज पब्लिश रिसेंटली कि जब भी हम सॉर्ट करना चाहें तो हम इसको सॉर्ट भी कर सकें, तो sort underscore डिस्क्रिप्शन और शॉर्ट अंडरस्कोर डिस्क्रिप्शन में हम दे देते हैं कि ये सारा का सारा डिस्क्रिप्शन जो है वो क्या है, published, just a second, published recently, और इस पे हम दे देते हैं क्वेश्चन कि क्या ये वाकई में रिसेंटली पब्लिश्ड हुआ क्वेश्चन है कि नहीं है। ये थोड़ा सा जो हमने काम किया है ये इसलिए किया है कि जब भी हम क्वेश्चन मॉडल को कॉल कर रहे हैं तो हम एडमिन पैनल में थोड़ा सा फिल्टर लगा सकें। अब इतना काम यहाँ पे जो हमने किया है, यहाँ पे पब्लिकेशन डेट और बुलियन ट्रू और पब्लिश्ड रिसेंटली एक हमने टैगलाइन दिया, शॉर्ट डिस्क्रिप्शन दिया, ताकि अभी जो हम एक फिल्टर शो कराएंगे, कहाँ शो कराने वाले हैं, यहाँ पे जो हम एक फिल्टर शो कराएंगे वहाँ पर ये टाइटल आ जाए। तो वापस आ जाते हैं हम हमारी फाइल में एडमिन डॉट पाई में। अब यहाँ पे ये सब कुछ शो कराने के लिए हमें जस्ट क्या करना है, थोड़ी देर पहले मैंने गलती से एक कीवर्ड यहाँ पर लिखा था जिसका नाम था लिस्ट फिल्टर, उसी चीज़ का यूज यहाँ पर हमें करना है। तो सिंपली क्या करना है, लिस्ट अंडरस्कोर फिल्टर का यूज करना है सर्च मॉड्यूल या सर्च बॉक्स शो करने के लिए, ठीक है। सो हम कॉल करते हैं लिस्ट अंडरस्कोर और फिल्टर इक्वल टू, ये सब कुछ फिल्टर हम कर रहे हैं बस और बस केवल एक चीज से, पब अंडरस्कोर डेट से। इतना छोटा सा काम हमने जरूर किया यहाँ पर, लेकिन इसका सीधा सीधा जो कम्युनिकेशन हो रहा है वो हो रहा है इस क्वेश्चन मॉडल से, और यही बार बार वॉज पब्लिश्ड से वैल्यूज को लेकर आने वाला है, जिसके बिहाफ पे ये सारा काम होने वाला है, ठीक है। तो ये तो हमने क्या किया कि लिस्ट फिल्टर कर लिया। लिस्ट फिल्टर में क्या होगा, एक हमको साइड में फिल्टर मिल जाएगा और फिल्टर में हमें अलग-अलग चीज़ें मिलेंगी। साथ में जो हमने यहाँ पर ये काम किया है, इससे क्या होगा, जो हमारा ये वॉज पब्लिश रिसेंटली फिल्टर है, इसका हमने नाम चेंज कर दिया, क्या कर दिया, पब्लिश रिसेंटली क्वेश्चन मार्क के साथ में। और अभी जो सबसे अच्छी चीज़ होगी वो आप देखेंगे कि पब्लिकेशन डेट के हिसाब से हमको बस यही चेक करना था कि ये क्वेश्चन अभी रिसेंट में पब्लिश हुआ है कि नहीं। तो फाइनली यहाँ पर आने से पहले एक बार हम अपना टर्मिनल चेक कर लेते हैं। टर्मिनल पे हमको ये बता रहा है कि लिस्ट फिल्टर जीरो रेफरेंस और ये प्रॉब्लम आई हुई है। ओके ठीक है, ये ऐसी प्रॉब्लम आनी तो नहीं चाहिए। पबडेट है, पब्लिश्ड है, ठीक है, ये प्रॉब्लम ये बता रहा है लिस्ट फिल्टर में। तो यहाँ पर आते हैं हम और लिस्ट फिल्टर के अंदर लिस्ट अंडरस्कोर फिल्टर है, सही है, और इसके अंदर हमने पबडेट दिया हुआ है, ये भी सही है। आ, हो सकता है ये रिफ्रेश ना कर पाया हो, एक बार हम एक एंटर देके रिफ्रेश करते हैं।
ओके, एक बार ये रिफ्रेश हो जाए। आगे बढ़ने से पहले, फाइल को रिफ्रेश करने से पहले ये अच्छा है कि एक बार हम टर्मिनल पे चेक कर लें कि एटलीस्ट हमारा सब कुछ जो कोड है उसका आउटपुट सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो आप देख रहे हो यहाँ पे ये सही था, वो कभी-कभी बीच में ना रुक जाता है या चिपक जाता है या स्टक हो जाता है, जिसकी वजह से हमको लगता है कि प्रॉब्लम है, लेकिन असल में प्रॉब्लम होती नहीं है। अभी जैसे उस एरर को देख के हम लग जाते हैं उसको सॉल्व करने में, मालूम पड़ता प्रॉब्लम कुछ नहीं थी और हम फालतू में परेशान हो रहे हैं। तो ठीक है, हम चलते हैं वापस यहाँ पर और इसको एक बार रिफ्रेश करते हैं, क्योंकि हमने इस वाले कॉलन को चेंज कर दिया है और ये आ गया हमारा फिल्टर। अब यहाँ पे जो सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट था क्या था कि हमने ये आइकन सेट नहीं किया कहीं पर कि ठीक है अगर ये रिसेंटली वाला है तो उसमें छोटा सा आइकन चेक के साथ में मिल जाए या क्रॉस मिल जाए। ये ऑटोमेटिक आ गया किससे, जो हमने वहाँ पर ट्रू और फॉल्स दिया, यानी तीन पैरामीटर जो हमने वहाँ पर डिसाइड किए कि क्या कहते हैं एडमिन ऑर्डर फील्ड जो है वो पब्लिकेशन के डेट के हिसाब से हो गया। और अच्छा एक चीज़ और थी जो मैं बताना तो भूल ही गया कि इससे पहले जो था हम क्वेश्चंस को ना ऑर्डर बाय नहीं कर सकते थे। जैसे अभी अगर हम क्लिक करेंगे तो ये ऑर्डर बाय हो जाएगा, मतलब कि अल्फ़ाबेट के हिसाब से। वैसे हम पब्लिकेशन डेट के हिसाब से भी ऑर्डर बाय कर सकते हैं। और ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अभी हमने वॉज पब्लिश रिसेंटली में एडमिन ऑर्डर फील्ड लगा दिया था, ठीक है। और इसके बिहाफ पे ये क्या कर रहा है, इसको फिल्टर कर रहा है और तीनों चीज़ें कर रहा है। इसको जस्ट करने से पहले मैं दिमाग से निकल गया, बताना भूल गया। आ, इसको जस्ट करने से पहले एक बार आप बिना इस कोड को लगाए एक बार इसको क्लिक करके देखना, वहां पर क्लिक नहीं होता है। तो फाइनली हमने यहाँ पर क्या किया, एक तो ये ऑर्डर बाय हो गया, ऊपर से कस्टमाइज हो गया, यहाँ पे हमको आइकन मिल गया और हमने इस कॉलन का नाम चेंज करके क्या कर दिया, that means कि टेबल की हेडिंग का नाम हमने चेंज करके कर दिया पब्लिश रिसेंटली। और साथ में ये हमको फिल्टर मिल गया है बाय डेट पब्लिश्ड। अब अगर हम टुडे केवल करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, केवल आज के दिन जो दो क्वेश्चंस पब्लिश हुए थे वो मिल गए। पास्ट सेवन डे का अगर देखें तो पास्ट सेवन डे में केवल यही दो क्वेश्चन हुए हैं। दिस मंथ का अगर हम देखें तो दिस मंथ में ये तीन क्वेश्चन हुए हैं। अगर दिस ईयर की बात करें तो फाइनली हमको ये क्वेश्चन मिल रहे हैं, जैसे कि जुलाई में इसको बनाया था, अगस्त में एक क्वेश्चन बनाया, सितंबर में तीन क्वेश्चन बनाए, ठीक है। ये पूरा काम हमारा फिल्टर का हो चुका है। टर्मिनल को हम मिनिमाइज करते हैं। फाइनली इसको ट्राई करो, अगर इसमें कोई कंफ्यूजन हो रही है तो पूछो। और इसको करने से पहले जैसे मैंने अभी बताया कि मेरे दिमाग से निकल गया और मैंने फिल्टर को तुरंत लगा दिया, उसको एक बार बिना लगाए आप ट्राई करो। और इसके बाद में फिल्टर को और ये क्या कहते हैं हमारा जो क्वेश्चन में वॉज पब्लिश रिसेंटली को हमने कस्टमाइज किया वो करके देखना है।
अब ये जो हमने पूरा काम कर लिया है, यहाँ से तो हमने पब्लिकेशन डेट के हिसाब से सब कुछ फिल्टर कर लिया। अब क्वेश्चन ये आता है कि अब इसके बाद में हम क्या करें। तो अभी अगर आप नोटिस करो तो हमने फिल्टर भी कर लिया, ठीक है, यहाँ पे एक्शन भी है हमारे पास, लेकिन यहाँ पर हम सर्च नहीं कर पा रहे हैं कहीं पर कि जैसे हम अगर सर्च करना चाहें कि ठीक है भाई कोई क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन को हम सर्च करना चाहते हैं सीधे, मैं फिल्टर नहीं करना चाहता, फिल्टर से मुझे बहुत सारी चीज़ें मिल जा रही हैं जिससे कि प्रॉब्लम हो रही है। तो अगर हम ऐसा काम करना चाहते हैं तो उसके लिए हम सिंपली सर्च का यूज करेंगे, यहाँ पर सर्च को लगाएंगे कि सर्च कैसे कर रहे हैं। और साथ में ही अगर आपको पता है कैसे लगाना है तो आप ट्राई करो, अदरवाइज हम नेक्स्ट सेशन में सर्च पे काम करने वाले हैं और फिर उसके बाद में हम कस्टमाइज करेंगे हमारे एडमिन पैनल के लुक और फील को। जैसे ये चीज़ें दिख रही हैं, हो सकता है आपको ना पसंद आ रहा हो या पसंद आ रहा हो, तो हम इसको फिर कस्टमाइज करेंगे और फाइनली हम फिर इस एडमिन पैनल के टेम्पलेट को देखेंगे, क्योंकि जैसे हमने अभी फ्रंट एंड में देखा कि हमने मॉडल बनाया, व्यू बनाया, फिर टेम्पलेट के लिए अलग से फोल्डर बनाया, फिर स्टैटिक मतलब कि सी एस एस और इमेजेस और जे एस के लिए हमने अलग से स्टैटिक फोल्डर बनाया और उसके अंदर हम आ, कोड को ले जाके हमने रखा। तो ऐसा ही पूरा काम जो हम एडमिन पैनल का हमें पूरा काम बना बनाया मिल रहा है, that means कि इसका पूरा स्ट्रक्चर और वर्क बिहेवियर जैसा हमने फ्रंट एंड के लिए बनाया है वैसा ही एडमिन के लिए पहले से बना बनाया पड़ा हुआ है। ये जो कुछ हम देख रहे हैं इसका सारा का सारा टेम्पलेट डिज़ाइन पहले से बना हुआ पड़ा हुआ है, तो हम उसको भी कस्टमाइज कर सकते हैं या उसमें चल के हम देख सकते हैं। तो पहले तो हम सर्च करेंगे, सर्च वाला यहाँ पे फंक्शनैलिटी लगाने के बाद में फिर हम चल के इस एडमिन पैनल को अच्छे से कस्टमाइज करेंगे, मतलब कि इसकी चीज़ों को तहस नहस भी कर सकते हैं या इधर उधर करके इसको हम उल्टा सीधा करके इसको कस्टमाइज करके सीखेंगे कि इसमें हम कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें मॉडिफाई करते हैं या जो हमें एच टी एम एल का कोड मिल रहा है वो कैसा मिल रहा है, सारी चीज़ें हमें देखनी है। साथ ही जाने से पहले थोड़ा सा थम जाओ, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, और अकेले कर रहे हो तो मैं आपके साथ बना हुआ हूँ, अगर टीम वर्क कर रहे हो तो इसको अपने उन दोस्तों को भी साथ में शेयर करो जो आपके साथ में वर्क कर रहे हैं, ताकि मैं आपके साथ और आप अपने दोस्तों के साथ सब मिलके साथ-साथ django को कंप्लीट करें। ठीक है, इसकी प्रैक्टिस करते रहो, कोड करते रहो, तब तक के लिए बने रहो। मैं मिलता हूँ थोड़ी देर में नए टॉपिक के साथ में।